गुड मार्निंग आला फियों कच्छा आठ संस्क्रिप्त का दूसरा पाठ है वारानसी इस पाठ को पढ़ने से आपके ग्यान में ब्रद्धी होगी इस प्रकार से जब तक आप सब्द रूप धात रूप नहीं याद करेंगे कम समझ में आएगा चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला नुच्छेद अस्माकम देशे बहूने तेर्थ अस्थानानी संती अस्माकम मने हमारे देशे मने देश में बहूने मने बहुत से तेर्थ अस्थानान तेर्थ अस्थान संती मने हैं हमारे देश में बहुत से तेर्थ अस्थान हैं तेस वाराण से अपि एकं प्रसिद्धं पुण प्रदम प्राचीनतमं तेर्थ अस्थानं अस्ते। तेस मने उनमें उनमें वाराण से अपि मने भी उनमें वाराण से भी एक प्रसिद्ध पुण प्रदान करने वाला प्राचीनतम सबसे पुराना तेर्थ अस्थान है। इदम कासी नाम नापी प्रसिध्धम वर्तते यह कासी नाम से भी अपी मने भी कासी नाम नापी कासी नाम से भी प्रसिध्ध है वर्तते मने भी आर्थ होता है अनेके सु प्राचीन ग्रंथे सु अस्य महिमा वर्णिता अनेक प्राचीन ग्रंथों में इसकी महिमा का वर्णन किया गया है इसकंद पुराण के कासी खंड में इस वाराण असी के विस्तार का वर्णन किया गया है दूसरा नचेद यम नगरी विमल सलिल तरंगाया गंगाया पवित्रे कूले विराजमाना अस्ति यह नगरी स्वच्छ जल की तरंगों अली गंगा के पवित्र तट पर विराजमान है इस्थित है कूले मने तट पर पवित्रे कूले पवित्र तट पर गंगाया गंगा के तो यहां दूसरी पंक्ति अत्रेव विस्टनाथस्य प्रसिद्धं सुवर्ण चूड मंदिरं अस्ति अत्रेव अत्र मने यहां एव मने ही यहां ही मिला दीजे तो यहीं यहीं विस्टनाथ का विस्टनाथस्य सश्थी विभक्त एगवचन कारोब विस्टनाथस्य विस्टनाथस्य प्रसिद्धं सुवर्ण चूड मंदिर सुवर्ण चूड मंदिर है अन्यानी अपी बहुनी देव मंदिरानी संति अन्यानी मने दूसरे अपी मने भी दूसरे भी बहुत से बहुनी दूसरे भी बहुत से देव मंदिर हैं यथा जैसे संकट मोचन मंदिरम, नवीन विश्टुनात मंदिरम, दुरगा मंदिरम, काल भैरो मंदिरम, तुलसी मानस मंदिरम च, जैसे संकट मोचन मंदिर, नया विश्टुनात मंदिर, दुरगा मंदिर, काल भैरो मंदिर, और तुलसी मानस मंदिर है तीसरे अनुछेद में वारण स्याम गंगा उत्तर वाहिनी जाता वारण सी गंगा की उत्तर वारण सी में गंगा उत्तर दिशा में भहती हुई हैं हुई दिखती हैं तस्या तीरे अनेके मनोहरा घटा संत उनके तट पर अनेक संदर घाट हैं अस्या प्रसिद्धेश घटेश दिशाश्यमेद राजेंदर प्रसाथ पूलसी पंचे गंगा घटा अन्यतमा संते अश्याग प्रसिद्धेश घटेश इनके प्रसिद्ध घाटों में दिशास्मेद राजेंदर प्रसाद तुलसी पंचेगंगा घाट दूसरे भी हैं यत्र जहां प्राता सायंकालेचा महान जनसमदाया आयाती जहां सुबह और साम बहुत बड़ी भीड होती है जनसमदाया आता है तत्र केचन स्नानते वहां कुछ स्नान करते हैं केचन संध्यावंदनम कुर्वंते कुछ संध्यावंदन करते हैं केचित कथाम स्रणवन्ति कुछ कथा सुनते हैं केचित नौका सुविहरंतिचा और कुछ नौका विहार करते हैं अस्या घट्टा नाम वलयाकृति पंक्ति धवलायाम चंद्रिकायाम बहुराजति इसके घाट वले के आकृति में अंगूठी के आकृति में पंक्ति बद्ध स्वच्छ चांदनी में सुन्दर दिखते हैं सुन्दर लगते हैं शुशोभित होते हैं अगणिता परेट का सुदूरी भ्या देशे भ्या नित्यमत्र आयंति अनगिनत यात्री दूर देशों से नित्य प्रति यहां आते हैं अत्र मने यहां आयंति मने आते हैं अश्या घट्टा नाम चा सोभा में लोग के बहुत प्रसंस अन्ति और इसके घाटों की सोभा हैनि सुन्दर ता विलोग के मने देखकर बहुत प्रसंसा करते हैं अत्रईव एकम पिशाच मोचनम नामकम तेर्थ मस्ती यहीं एक पिशाच मोचन नामक तेर्थ है यत्र जहां यात्रिना आगत्य यात्रिया कर पित्रिनाम स्राध्ध क्रियाम कुरवंते अपने पित्रों का स्राध्ध क्रिया करते हैं शिवरात्री दिने अत्र विशेश रूपेन मेला लगती, शिवरात्री के दिन में यहाँ विशेश रूप से मेला लगता है, लगती मने लगता है ग्रहन समय अत्र महान, जन समुदाया, एकत्रा भवती, ग्रहन लगते समय, ग्रहन दो होते हैं, एक चंदर ग्रहन, दूसरा सूरी ग्रहन तो ग्रहाण के समय में भी यहां बहुत बड़ी भीड इकठा होती है एकत्रम मने इकठा भवत मने होती अत्रगंगायाम सनानाय स्री विशुनाथ सिदर्शनाय चासदयो भिन भिन प्रदेशे भ्याजना आगच्छनते यहां गंगा में सनान करने के लिए और श्री विशुन आते हैं जनाह आगच्छनते लोग आते हैं आपको हमने तीन अनुछेद पढ़ाया इसका भावार्थ लिखकर आप भेजेंगे जैसा कि मैंने बताया है और सेश जितना पाठ बचता है हुआ अगले टर्न में ओके